हेलो एवर्यवन माई नेम इस वकार असन एंड टुड़े वियर गोन डिस्कस तनेक्स पार्ट ओफ आवर ऐसे ओन ग्लोबल वर्मिंग पहले तिन पार्स इंट्रोड़क्शन के उपर थे और इंट्रोड़क्शन के बाद मैंने आपको बॉड़ी पैग्राफ लिखना सकाया था कॉजिज का एक कॉजिज का बादी पर अब इसकी आज अब निस्ट करेंगे नेक्स बाडी पैग्राफ जो के एफेक्ट के पर है तो मैंने स्टुएंट को कहा था कि मैं आपको पूरा ऐसे लिखवा हूंगा तो कॉज इंट्रोड़क्शन के पहले दो पार्स हमको मेरी प्रेस्ट मिल जाएंगे उसमें मैंने पूरा इंट्रोड़क्शन लिखके दिखाया है फिर आपको बोडी पैग्राफ का उसका मिल जाएगा पूरा बोडी पैग्राफ लिख रहा हूं आपके लिए अफेक्ट्स का एंड इन माई अपकमिंग लेक्शर्स आइम गोना शेर स्लूशन जाएंगे तो स्क्राइब कर लेटे ताकि आप उस सारे जोंसे लेक्शर्स मिलते रहें मैंने प्रेलिस्ट में से प्रेसी के सेक्शन बनाए हैं उसमें बहुत सारे लेक्शर्स आपको मिलेंगे वानफिवटी प्लस लेक्शर्स हैं ऐससे ना सिर्फ कम्प्लीड बच्चों को बलके ग्रामर कभी एक एक लेक्शर्स शेयर किया आप लेज्ट रिविजिट करें आपको तैयरी करने में बहुत असानी होगी तो लेक्शर्स स्टार्ट करते हैं एफेक्ट का मारा ग्लोबर वामिंग का एक काज हम ने डिसस किया था डिफॉरस्टेशन तो यह एक बाड़ी पैग्राफ है इसमें तो-3 चीजे में पहले बताओं रैपिटिशन नहीं है इसमें कोई आप यह नहीं देखेंगे कि मतलब कॉस डिसस्ट किसमें सारे एफेक्स डिसस्ट किए क्योंकि एफेक्स का बाड़ी पैग्राफ है तो यह नीड टू फॉलोग प्रापर पैटर पैर्टर फैनिंग गुट्ड बॉडे पैग्राफ और अगर आप टॉपिक यह नोगी पैग्राफ में तो आपका बाड़ी पैग्राफ बहुत अच्छा बन जाता है तो स्टार्ड करते हैं आपको एक्स्टेर्ट करतों कि कैसे बनाते माइब निटिटिए यह पैले संटेंस इंखको आपPKS बोलते हैं आपकी बड़ी पाग्राफ किया करने जा रहे हैं किया ६ड़ी पार डिस्केशन ऋसको किस पर किस दो किस पात करेंगे अब दीफॉरस्टरिशन के इंपेक्स पेड़ करनी थी एक्स के ओपर दीफॉरस्टरिशन के तो हमने उसी को टॉपिक स्टेटमर्ट बनाया और वहीं मेंचिन किया कि टा डिलिस्टिंग पेस ऑफ डीफॉरस्टरिशन एक हिंट दिया कि बहुत सारी प्रॉब्लम्स डी फरेस्टेशन की वहीं है और ह्यूमन विंग्स को हर तरस उसने एफट किया तो मैंने प्रॉब्लम्स करूंगा जो इंसानियत को या लोगों पर क्या इमपेक्ट हुआ तो यह तो पहला आगे topic statement इसके बाद है in fact nature has been forced to come into action to bulwark this planet against the brutalities of humans तो यह पहला fact the frustration का कि nature जो उसको force किया गया है कि वो अर्थ को protect करें against the brutalities of human beings जो भी activities थी यह है human beings की उनसे protect करें अर्थ को नेचर को force किया गया इस बात पर तो नेचर को force करने का नीची अब मैं पैगराफ बताऊंगा कैसे नेचर जोंस ही है उसको force किया गया और कैसे नेचर ने जोंस है action किया अगेंस्ट था एक्टिविटिस फिर मिंग्स जी नेक्स्ट है हां जी डी फ्रस्टेशन है से मुटेटिट तन नेचरल वेदर पैटरंस ओफ द वर्ड जी पहला एफेक्ट आ गया के डी फ्रस्टेशन की वेज़ए से जो क्लैमिट आपके वेदर पैटरंस हैं उनकी मुटेशन होगी उनका उनका चेंज हो गया उनमें विजीबल चेंज आई उसकी वेसे हुआ क्लाइमेट आपका दुनिया का चेंज हुआ तो यह डिफ्रस्टेशन का एफेक्ट है आरेनिकली अ कॉंस्टर राइज इंद आवरेज टैपरेचर दो ग्लोब इस काजिंग दे तो इसमें मैंने दो एफेक्ट इसस कर लिए कि आपके जो आवरेज टैपरेचर राइज था डैटर्स कॉस्ट दा मैल्ड़न उगलेशिर्स ठीके नेक्स्ट जी अडिशनली डिफ्रस्टेशन एस एसकलिट अमाउंट अफ कर्बन अमिशन इन एटमस्फेर एक और एफेक् अब तीसरे एक्ट किस वेसे समोगी वेसे अब आप देखें कि मैंने कैसे एफेक्स को कुणेक्ट किये जा रहा हूं डिफ्रस्टेशन के एक एक एक्फेक्ट मैंने यहां पर बता है करबन मिशन मैं करबनेश्वर के मैंने क्रबनेशं कि साथ ही मैंने बता दिया कि आपके सांस लेने मुश्किल हो गया और य से समोग्य लिखता जा रहूं एक्सके को कुनेक्ट करता जा रहूं कोई जहीं वान पच्छे और एक्ट आगया एक्स्ट्रीम आगी ने वारे वेदर पैटरंस में कहीं पे हीड वेव आ रही है कहीं पर बहुत बढ़ जाती है तो यह एक्स्ट्रीम एधर पैटरंस है दीफरस्टेशन की वेशे यह पहले संट्रीम जिए था क्लामिट चेंज हुआ है उसकी वेशे सारे इंपक्ट आरे नेक्स जी प्लैनेट इर्थ विच वांस फॉर्स्टेशन के और इफ्ट पता दिया कि हमारी अर्थ सफोकेट का रही है उसके आपने लंग्स फट कर दी हैं डीफरस्टेशन के वेशे फॉर्स्ट कवर खतम कर दिया है अब हम कंक्लूडिंग सेड़ पर जाएंगे ना आपने इस पैग्राफ को कंक्लूड भी इज़ टौन होता है अफेक्स बता कि अचानलक आपने लीब नी करना तो पैग्राफ को यू हैव तू इज़ तो दो तीन सेंटेंस कंक्लूड भी क दो आपने तरह करते होते हैं अब अब आर्फ ने क्या किया वह रिटेलियेट कर रही है जो हर्फुल एक्टिविटीज इंसान कर रहे हैं उसके तो अब यह कि तरफ हम जा रहे थे आपको कर दिए तेरफोर वी नीज़ टू एच्ट वास्ट तो मिनिमाईज भी इंपक्स यहां जी तो हमें कुछ करना है क्यों और टो आवर्ट अपवसिबल क्लाइमिट डिजाष्टर क्लाइमिट डिजास्टर को अवर्ड करने के लिए और क्लाइमिट डिजास्टर बेसिकलिए आपका गलोबर वार्मिंग की तरफ इशारा कर रहा है जो कि आपका ऐसे है तो यह देखें कि इसमें एक अफेक्ट को दूसरे से दूसरे को तीसरे से और तीसरे को चोत्रे से मैं क का अर्थ सब्सक्राइब कर रही है मैंने सिर्फ इंडिकेशन दी कि बहुत सार प्रॉब्लम में डिफरस्टेशन के वे से और नीचे मैंने प्रॉब्लम को लिस्ट डाउं कर दिया इस पूरे बाड़ी पाग्राफ में लिंक बना दिया और एंड पर मैंने यह जो आखरी दो- के दर्मियान रदीसक्शन करते हैं अगर आपने क Na पॉइंट आफिपरूब्लम के विए से तो आप उन प्रॉब्लम को आपने मैं लिस्टाउं किया या में करके कम औंसी प्रॉब्लम में और यह नहीं कि KNOW यह बन्हें करके काई की ऍडीज िर शूर्यीने उप्तलब चीब से बैदिए के जरी यह मुक्तलिफ एफ्ट आपनी आप डिसर्स की एंपकित बाड़ी पागराफ में तो यह बाड़ी पैगराफ hey आप आप लोगों से अफट के वर का ऊजिस की आपर बाड़ी पैगराफ मैंने बना था डीफरस्रेशन की यह फोरस्रेशन का दिखाँगा आपको क्योंके बता देना कि आपने इस तरह लिखना है समझाना लिखके एक अलाधा चीज है तो आप बच्चों को मैं समझाऊंगा भी लिखके दिखाऊंगा कि आपने कैसे अप्रूब करने बड़े पैगरा तो प्लेडिस्ट में जाएं ग्रामर के उपर जो भी आपको लेक्चर चाहिए वो मौजूद है वहाँ पर अगर कोई नहीं है मुझे बताएं मैं आपको बना दूँगा ऐसे के उपर भी धेर सा लेक्चर मौजूद है एक एक पार्ट मैंने डिसस की ऐसे का तो प्लेडिस्ट में जाएं उदर आपको बेताशा लेक्चर मिलेंगे डेर सो लेक्चर मैंने शेयर किया है आपको घर बेठे आप तैरी कर सकते हैं सी एसेस पी एमस की और अगर आप चाते हैं कि लेक्चर मैं आपके लिए बिनाओं मुझे टॉपिक बताया करें मैं लेक्चर बनाया करूंगा और देखते रहें सक्साइब कर लें और दौाओं में याद रखिएगा थैंक्यू सो मच